स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Knowledge Fatafat में। तो ए के टू छात्रों के लिए दो बड़ी अपडेट आ चुकी है। पहला कि ए के टू के छात्रों का कैरी ओवर का रिजल्ट आउट हो चुका है। तो किन कोर्स वालों का और किन ईयर वालों का कैरी ओवर का रिजल्ट आउट हुआ, इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। उसके साथ ही online exam को लेकर एक बड़ी अपडेट आई है, उसके बारे में भी आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दो अपडेट है, रिजल्ट को लेकर और online exam को लेकर। तो दोनों को ध्यान से देखना, बारी बारी से बात करते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार, अगर चैनल पर नए हो, नहीं सब्सक्राइब किए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहली अपडेट है रिजल्ट बारे में। तो यहाँ पर ए के टू की one view पर साइट पे जाके आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। बी फार्मा के जो फेज वन में एग्जाम दिए थे कैरी ओवर का। जी हाँ गाइस, मतलब बी फार्मा के छात्रों का जो जनवरी में कैरी ओवर का एग्जाम दिए थे वो लोग जाके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, उनका रिजल्ट आउट हो चुका है। अब बी फार्मा का आउट हुआ है तो जल्दी बी टेक का भी आउट होगा, उसके साथ ही एम बी ए का भी जितने भी कैरी ओवर है वो भी बारी बारी से आना स्टार्ट हो चुकेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए अपडेट यही है कि बी फार्मा वालों का जो जनवरी में एग्जाम दिए थे उनका रिजल्ट आउट हो चुका है। अब जो दूसरी अपडेट है ऑनलाइन कैरी ओवर एग्ज़ाम को लेकर, उसके बारे में बताते हैं। आप लोग देख सकते हो न्यूज़पेपर में ये अपडेट आई है कि एल यू मतलब लखनऊ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट अब कभी भी दे सकेंगे बैक पेपर परीक्षा। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में भी ये विचार किया जा रहा है कि ऑनलाइन कैरी ओवर एग्ज़ाम को लेकर। तो यहीं पर ए के टू की अपडेट आई है, यहाँ पर न्यूज़पेपर में देख सकते हो। उस दिन जो मैंने न्यूज़ बताई थी वो अमर उजाला की न्यूज़ थी और ऑनलाइन थी, ऐसे न्यूज़पेपर में कटिंग नहीं थी। तो बहुत सारे छात्र बोल रहे थे मुझे तो फेक लग रहा है, ये लग रहा है। मैंने बोला जाके अमर उजाला का पेपर पढ़ो, पेपर मतलब ऑनलाइन वाला, वहाँ पर अपडेट आई थी। तो फाइनली न्यूज़पेपर में भी ये अपडेट मुझे मिल गई, तो मैंने सोचा आपको ये भी दिखा दिया जाए। और हाँ, ये न्यूज़पेपर जो है आपको पढ़ना है तो टेलीग्राम पर चैनल की लिंक है, मतलब टेलीग्राम पर ये मैं फ़ोटो अपलोड कर दूंगा, जो भी ये आपको मैंने अभी दिखाया रिजल्ट की अपडेट, और ये जो आप न्यूज़पेपर देख रहे हो दोनों में वहाँ पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से पढ़ सकते हो। Telegram Channel की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाके वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना, या तो Knowledge Fatafat सर्च कर लेना। यहाँ पर देखो बोला भी गया है कि ए के टू में इसी सत्र से लागू होगी व्यवस्था। ए के टू में इसी सत्र 2024-25 से कभी भी बैक पेपर देने की व्यवस्था शुरू कर दी जाएगी। वीसी मतलब वाइस चांसलर जेपी पांडे के मुताबिक राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में पाठ्यक्रम और परीक्षा को सरल बनाने का प्रावधान है, इसलिए नई व्यवस्था लागू की गई है। हर रविवार को बैक पेपर का आयोजन किया जाएगा, ऐसा इसमें अपडेट आई है। और अमर उजाला में जो मैंने बताया था उसमें बोला था कि कार्य परिषद में इसको रखा जाएगा, वहाँ पर जैसे ही अप्रूवल मिलता है वो लागू हो जाएगा। और यहाँ पर ये बोला गया है कि अब हर रविवार को बैक का पेपर कराया जाएगा। अभी इस पर फाइनल डिसीजन आना बाकी है, फिर से बता दे रहा हूँ, तो वेट करिए। बाकी इस न्यूज़ को मैं शेयर कर दे रहा हूँ टेलीग्राम पर, जाके इसको पढ़ भी लीजिएगा और वीडियो को दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और जितने भी बी फार्मा वाले कैरी ओवर के छात्र हैं जो जनवरी में एग्जाम दिए थे, जाके अपना रिजल्ट जरूर चेकआउट करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा। Thank you, bye bye.